नमस्कार, आप सभी साथियों का स्वागत है। आज हम लोग देखने जा रहे हैं छात्रावास अधीक्षक भर्ती परीक्षा के लिए कौन-कौन सा महत्वपूर्ण पुस्तक है जिसको आप पढ़ के आसानी से छात्रावास अधीक्षक बन सकते हैं। इसी प्रकार की जानकारी आपको मिलता रहे, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो आइए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है ये है आपका कंप्यूटर, और कंप्यूटर आपका सिलेबस में दिया गया है तीस नंबर का, और इसमें एक महत्वपूर्ण और बोला गया है कि ये तीस नंबर में पचास प्रतिशत आपको अंक लाना अनिवार्य है, अन्यथा दूसरा आपका जो पोर्शन है वो चेक नहीं किया जाएगा। मतलब आपको तीस में पंद्रह नंबर लाना अनिवार्य है। तो इस दृष्टिकोण से कंप्यूटर आपका एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट हो जाता है, जिसके लिए सबसे बेस्ट बुक आपको देखने को मिलेगा परीक्षा मंथन। तो परीक्षा मंथन जो वर्तमान संस्करण का आ चुका है 2024 का भी, वो सबसे आपका बेस्ट बुक रहेगा कंप्यूटर पढ़ने के लिए, क्योंकि इसमें आपका वन लाइनर भी अलग से दिया हुआ है और साथ ही साथ ऑब्जेक्टिव भी दिया रहा है, दिया गया है, जिससे आप पूरी तरीका से थ्योरी को आप क्लियर कर सकते हैं। देखा जाए तो वैसे आपका परीक्षा मंथन से कंप्यूटर का पूरा तैयारी हो जाएगा, लेकिन अपनी तैयारी को और बेहतर करने के लिए आप एक बुक का और उपयोग कर सकते हैं, जो है आपका हरिराम पटेल सर का कंप्यूटर विशिष्ट परिचय, दो जो केवल किस प्रकार से है तो वस्तुनिष्ठ प्रकार से है। तो इसको आप अपनी तैयारी को चेक करने के लिए इस पुस्तक का उपयोग कर सकते हैं, ताकि तैयारी कितना हुआ है आप आसानी से पता लगा सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। तो ये तो हो गया कंप्यूटर के लिए। दूसरा एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है जो आपका है गणित, और ये गणित के लिए बेस्ट बुक होगा आपका शारदा पब्लिकेशन का एफ डी यादव सर का अंक गणित। और यहाँ से आप हर एक टाइप का क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन उठाइएगा, जबकि सॉल्यूशन आप देख सकते हैं कोई भी यूट्यूब चैनल से आपको सॉल्यूशन बेहतर तरीका से मिल सकता है, क्योंकि इस बुक में जो दिया, दिया गया है वो थ्योरिकल तौर पे थोड़ा ज़्यादा दे दिया गया है, तो टाइम टेकिंग है। इस वजह से इसमें से क्वेश्चन लगाइएगा और पूरा आपको देखना है, हो सके तो cg_vyapam का आपको घटना चक्र यूज कर लेना है। तो इस प्रकार से ये बेस्ट बुक हो सकता है। घटना चक्र ना भी रहे तो भी ये बुक सफिशियंट है, इतना बुक में आपका कवर हो जाना है। लेकिन तरीका आप कोई सा भी यूट्यूब चैनल से टॉपिक वाइज उठा के करिएगा। तो सब्जेक्ट है, इसका वेटेज है आपका 25 प्रश्न, 25 नंबर का वेटेज है, तो इसका वेटेज भी काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो दो सब्जेक्ट हो गया आपका कंप्यूटर ये तीस नंबर का और आपका मैथ्स हो गया ये हो गया आपको पच्चीस नंबर का। तो लगभग आधा से ज़्यादा अंक कहाँ से अर्जित किया जा सकता है? तो ये दो सब्जेक्ट से अर्जित किया जा सकता है। तो ये दोनों सब्जेक्ट काफ़ी स्ट्रांग करना पड़ेगा। अगला देखिएगा, एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है आपका जो नया जुड़ा हुआ है, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। इस नाम से आता है लूसेंट का लूसेंट का बुक आता है, इससे आप तैयारी कर सकते हैं। तो ये कितना नंबर है आप सिलेबस में देखिएगा, तो ये बता दिया गया है कितना नंबर का, तो दस नंबर का है। और ये दस नंबर के लिए इस बुक को पूरा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस बुक में सबसे बेहतर चीज़ ये है कि टॉपिक के जस्ट बाद ऑब्जेक्टिव दे दिया गया है, तो आपको पढ़ना ऑब्जेक्टिव को है और दो से तीन बार पूरे बुक के ऑब्जेक्टिव को पढ़ लेना है। इसमें से दस क्वेश्चन में से आप आसानी से आठ क्वेश्चन बना सकते हैं केवल ऑब्जेक्टिव पढ़ के। तो इसमें पूरा थ्योरिकल पढ़ने की आवश्यकता नहीं है लगभग। इस प्रकार से आप देखिएगा कि ये जो तीन सब्जेक्ट है आपका कंप्यूटर तीस नंबर का, गणित पच्चीस नंबर का और बाल विकास का आ गया आपका दस नंबर का, तो लगभग ये पैंसठ नंबर कवर का जा रहा कर जा रहा है। उसके बाद एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट हो जाता है आपका सामान्य अध्ययन, जो भारत के सामान्य अध्ययन के बारे में बात किया गया है। यहाँ से आना है आपका पंद्रह प्रश्न पंद्रह नंबर का। तो इसके लिए आपके लिए बेस्ट बुक रहेगा, क्योंकि आपको पूरा एकदम ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो लूसेंट का जो ये बुक आता है, ये लूसेंट का बुक आपके लिए पर्याप्त है। अगर लूसेंट का बुक नहीं है तब की कंडीशन में किरण पब्लिकेशन का बुक का भी यूज किया जा सकता है, लेकिन ये बुक देखने को ज़्यादा मिलता है कि सामान्य रूप से सभी लोग लगभग ये आपका लूसेंट का जो सामान्य अध्ययन का बुक है, ये बुक सभी के पास मिल जाता है। इस वजह से अगर नहीं होगा तो आप किरण पब्लिकेशन को ले लीजिएगा, और यदि लूसेंट का बुक है तो लूसेंट का बुक से ही पढ़ लीजिएगा। लेकिन इसके लिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ऑब्जेक्टिव आपको लूसेंट का नहीं लगाना है, बल्कि ऑब्जेक्टिव आपका हरिराम पटेल फर का जो विशिष्ट अध्ययन नाम से आता है, ये देखिएगा साल्वर्ड पेपर है ना, हरिराम पटेल फर का जो साल्वर्ड पेपर आता है सामान्य अध्ययन के लिए, उसमें का आपको ऑब्जेक्टिव पूरा लगा लेना है कौन सी बुक को कंप्लीट करने के बाद। तो आपका जो लूसेंट का बुक आप जैसे पढ़ लीजिएगा कंप्लीट ना, उसके बाद आपको क्या लगाना है, तो हरिराम पटेल फर का जो सामान्य अध्ययन का ऑब्जेक्टिव टाइप आता है इंडिया जीएस के लिए, इस ऑब्जेक्टिव को अच्छे से लगा लेना, इतना में आपका प्रिपरेशन अच्छे से हो जाएगा। तो एक और चीज़ कर सकते हैं, इस ऑब्जेक्टिव बुक के साथ में आप किरण पब्लिकेशन का लगा सकते हैं। किरण पब्लिकेशन का आपका थ्योरिकल बुक आता है वन लाइनर, उसका ये जो बुक आता है किरण पब्लिकेशन का, इसमें से थ्योरिकल लगा सकते हैं और हरिराम पटेल से ऑब्जेक्टिव लगाना, लेकिन ऑब्जेक्टिव हरिराम पटेल सर वाला लगाना है। चाहे लूसेंट पढ़िए चाहे किरण पब्लिकेशन का पढ़िए, दोनों में से एक पढ़ लीजिएगा, उतना पर्याप्त है, दोनों पढ़ने की आवश्यकता नहीं है।
इसके बाद आपको अगला सब्जेक्ट मिल जाएगा हिंदी। तो सामान्य हिंदी के लिए आप लूसेंट पब्लिकेशन का लगा लीजिए, क्योंकि एकदम डिटेलिंग नहीं पढ़ना है तो लूसेंट का बुक ये पर्याप्त है हिंदी के लिए। पूरा डिटेलिंग अगर पीएससी पढ़ना तो विनय कुमार पाठक सर का पढ़ सकते थे, लेकिन आप लूसेंट पढ़िएगा, पतली सी बुक आता है, इतना में आपका पर्याप्त है ये। जो कितने नंबर का आता है, पाँच नंबर का ये मिलेगा। इंग्लिश इंग्लिश भी आपका आएगा, पाँच नंबर का आएगा, पाँच प्रश्न, तो इसके लिए भी आप लूसेंट प्रकाशन का ही क्या पढ़ सकते हैं, जनरल इंग्लिश पढ़ सकते हैं। तो इंग्लिश के लिए और हिंदी के लिए लूसेंट का बुक सफिशियंट है आपके लिए। अगला एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ में ही छत्तीसगढ़ का वेटेज बहुत कम है, तो छात्रावास अधीक्षक में केवल पाँच नंबर का है, तो पाँच नंबर के लिए आपको ज़्यादा इधर उधर करने की आवश्यकता नहीं है। आप केवल कौन सा बुक पढ़ लीजिएगा, तो विनय कुमार पाठक सर का छत्तीसगढ़ वस्तुनिष्ठ हैंडबुक के नाम से जो आता है, और इसमें खास चीज़ ये है कि पूरा ऑब्जेक्टिव के साथ में डिटेलिंग दिया हुआ है, तो इतना ही बुक दो से तीन बार इसको पढ़ लीजिएगा, इतना पर्याप्त है केवल छात्रावास अधीक्षक के लिए। अन्य के लिए आपको अलग बुक पढ़ना पड़ेगा, तो ये छात्रावास अधीक्षक के लिए बस है, जिसमें छत्तीसगढ़ पाँच नंबर का आएगा। तो इसके लिए आप केवल क्या करिएगा, विनय कुमार पाठक सर का ये ऑब्जेक्टिव टाइप बुक आता है, इसको बस खरीद लीजिएगा, दूसरा बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं है पाँच नंबर के लिए। अगला बच गया आपका कौन सा, तो समसामयिकी घटना, मतलब करेंट अफेयर्स। करेंट अफेयर्स बच गया, करेंट अफेयर्स भी आने हैं आपका पाँच नंबर का, तो इसके लिए कोई सा भी यूट्यूब चैनल से आप देख लीजिएगा, इतना पर्याप्त है। और यूट्यूब चैनल से अगर नहीं देख रहे हैं आप, नोट्स से या तो कुछ भी पत्रिका से पढ़ना चाह रहे हैं, तो कुछ भी जो मासिक पत्रिका आता है वो मासिक पत्रिका ले लीजिएगा, उतना चल जाएगा। यूट्यूब पर्याप्त है खैर पढ़ने के लिए। तो ये था आप लोगों के लिए छात्रावास अधीक्षक के लिए महत्वपूर्ण बुक लिस्ट, जिसको आप पढ़ के सफलता हासिल कर सकते हैं। तो इसी प्रकार के लगातार आपको जानकारी मिलता रहे, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।